Hello everyone, welcome back to our channel Hyper Trade SB. मैं हूं Mohammed Sohail. Indiabulls Housing Finance Limited पे बात कर रहे काफ़ी समय हो गए, क्योंकि टारगेट अचीव होने के बाद मैं बात नहीं किया। बात नहीं करने के पीछे रीज़न था, स्टॉक जानबूझ के टारगेट देने के बाद 215 का टारगेट दिया। यहाँ पे हम लोग का टारगेट जो था वो 205 पे था। टारगेट देने के बाद प्रीवियस ब्रेकडाउन लेवल पे बार बार सपोर्ट लेके ट्रेड कर रहा था, इसीलिए यहाँ पे मैं वीडियो अपलोड नहीं किया, यहाँ पे वीडियो अपलोड नहीं किया मैं। और आज वीडियो अपलोड करने के पीछे रीज़न क्या है, टारगेट अचीव हो गए, सब अचीव हो गए, फिर भी स्टॉक जानबूझ के ऊपर प्राइस पे बैठने की कोशिश कर रहा है, ऊपर प्राइसेस पे बैठने की कोशिश कर रहा है। अब जब यहाँ पे इस ऊपर प्राइसेस पे बैठने की जब कोशिश कर रहा है तो स्टॉक के अंदर सपोर्ट लेवल चाहिए, जो सपोर्ट लेवल मल्टीपल टाइम देखने को मिला, मल्टीपल टाइम देखने को मिला। जब यहाँ पे मल्टीपल टाइम देखने को मिला, स्टॉक फॉल हुआ, फॉल होने के बाद उधर से ही ब्रेकआउट लेके ऊपर गया, ऊपर जाके न्यू ब्रेकडाउन लेवल दिया। यहाँ पे आप देखो नजदीक से दिया ना। अब जब यहाँ पे न्यू ब्रेकडाउन लेवल दिया है तो न्यू ब्रेकडाउन लेवल का लेवल क्या है, 219.80 पैसा। अगर स्टॉक अगले हफ्ते कहीं पर भी कभी भी 219.80 पैसा का लेवल ब्रेक करके यहाँ ऊपर ग्रीन कैंडल क्लोज कर रहा है, समझ गए, तो स्टॉक ऊपर जाएगा। एंड हो सका तो 232 से रिजेक्ट होगा। अगर 232 से रिजेक्ट होगा तो निकल जाना, नहीं होगा तो ऊपर भागेगा। अगर रिजेक्ट होगा तो भी वीडियो अपलोड करूंगा, रिजेक्ट नहीं होगा तो होल्ड करवाने के लिए भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा। जो होल्ड कर रहे हैं मैं उनकी बात कर रहा हूँ, मैं अभी यहाँ पे फ्रेश बाइंग नहीं दे रहा हूँ, मैं समझा रहा हूँ जो भी फ्रेश बाइंग के लिए वेट किए हैं यहाँ पे आप इस तरीके से काम करो, ये मैं समझा रहा हूँ, ठीक है। अभी स्टॉक में यहाँ पे क्या हो रहा है, स्टॉक में यहाँ पे इम्प्रॉपर बाइंग हो रहा है और स्टॉक पिछली बार ओवरसोल्ड नहीं हुआ है और स्टॉक मल्टीपल टाइम ओवरबॉट में ही है। और अगर 60 आर एस स्टॉक ब्रेक करके फॉल करता है तो हम लोग को डिप्रिसिएशन देखने को मिलेगा। अगर स्टॉक डिप्रिसिएट हुआ तो स्टॉक के अंदर ये वाले लेवल अगले छह महीने तक नहीं देखने को नहीं मिलेंगे, अगर डिप्रिसिएट हुआ। अगर डिप्रिसिएट नहीं हुआ तो स्टॉक के अंदर मैं 270 plus target Indiabulls Housing Finance Limited में देख रहा हूँ, 270 के टारगेट देख रहा हूँ, समझ जाओ, ठीक है। अगर इनप्रॉपर बाइंग यहाँ पे जो दे रहा है, अगर वो रियल निकला, रियल निकला तो मेजर सेलिंग देखने को मिलेगा। जो मेजर सेलिंग लीड करेगा, मेरे हिसाब से जो लीड करेगा दोस्तों, सेलिंग यहाँ तक लीड करेगा 198, सेकंड लीड करेगा 170, 170 पे इसलिए लीड करेगा क्योंकि यहाँ पे एक ब्रेकआउट लेवल है, यहाँ पे समझ में आ गया आपको? तो अभी आपको क्या करना है, अभी आपको वेट करना है, वेट करके देखना है। अगर 219 पे यहाँ पे ग्रीन कैंडल क्लोज किया तो टारगेट एक्सटेंड कर लो, अगर क्लोज नहीं किया फॉल है तो दोस्तों यहाँ से ही फॉल स्टार्ट होने वाला है। यही था मेरा update Indiabulls Housing Finance Limited पे। अगर आपको स्टॉक पे एनालिसिस समझ में आया, वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए एंड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you for watching, bye video.